तो मेरे प्यारे छात्रों, पीछे स्क्रीन पे आप जो सवाल देख रहे हो, यही सवाल परीक्षा में आ जाए तो क्या आप इसे कर लोगे? जरा इस वीडियो को रोकिए, अपने मन से करिए, उसके बाद जब आपका आंसर आ जाएगा तब आप मेरा वीडियो देखिएगा, मेरा आंसर देखिएगा, तभी ना सही तरीका पता चल पाएगा कि आपकी तैयारी कैसी है, कितनी है, कितना लायक आप हैं, कितनी गलतियां आपने किया एक ही सवाल में। ये सब कुछ जानने का मौका आपको मिलेगा। और जो बातें मैं अभी अभी बता रहा हूँ ना, ये यूट्यूब पे पढ़ाने वाले कोई टीचर नहीं बता रहे, पढ़ा रहे सब लोग, लेकिन सही चीज़ क्या आपको इस वक्त करने की ज़रूरत है वो कोई नहीं बता रहा। तो अगर मैं बता रहा हूँ तो इस इसी बात पर वीडियो लाइक होना चाहिए। कमेंट में लिख दीजिएगा I am agree, agree लिख देना, ए जी आर डबल ई, ठीक है, एग्री लिख देना भाई अगर तुम मेरी बात से सहमत हो तो। अब खैर कमज़ोर हैं, पढ़ाई में वीक है, तो ज़्यादा नहीं बताऊंगा। मेरे पास 16 घंटे की वीडियो है जिसे देख कर के आप 100 में से पैंसठ सत्तर नंबर बड़े आसानी से पा सकते हैं। तो 16 घंटे की वीडियो पाने के लिए इस नंबर पे कॉल कीजिएगा, ठीक है। 200 रुपया सिर्फ उसका चार्ज एक बार आपको देना होगा। अब सीधे आते हैं मेन मुद्दे पर। मुद्दा हमारा ये है, y बराबर इतना के बिंदु x बराबर माइनस दो पर स्पर्श रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए। तो स्पर्श रेखा का समीकरण का सूत्र होता है, जो मुझे याद है, आपको शायद नहीं याद होगा। तो मुझे जो याद है उसमें x और y दोनों की ज़रूरत है, और यहाँ पे सिर्फ x का मान दिया है, y का नहीं दिया है। तो y का पहले हम निकाल लें चाहे बाद में निकालें, ये आपके ऊपर है। तो मैं चाहता हूँ कि मैं पहले ही y का मान निकाल लूँ। तो कैसे निकलेगा, देखिए x की वैल्यू इतना हम यहाँ पे रख देंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस टू है ना, तो x की जगह पे माइनस टू रखो, देखो तो ये प्लस चार हुआ, फिर ये प्लस आठ हुआ, आठ चार बारह में से पाँच जाएगा सात। तो बिंदु अब कंप्लीट बिंदु मिल गया। कंप्लीट बिंदु क्या है, x की वैल्यू माइनस टू और y की वैल्यू सात। अब इसे बोलेंगे कंप्लीट बिंदु। अभी सिर्फ x का वैल्यू दिया था तो वो कंप्लीट नहीं था, y का भी मिल गया तो अब ये कंप्लीट हो गया। अब सवाल अब होगा, अभी तो मैंने सिर्फ बिंदु निकाला है, अब सवाल मैं करने जा रहा हूँ उसको सीखना जरूरी है। देखो कैसे, पहले इस लाइन को यहाँ लिख लो, लिख लिया। अब दोनों पक्षों का अवकलन करिए तुरंत। D y by D x बराबर ये हो जाएगा टू एक्स माइनस फोर। अब क्या होगा, लिखेंगे इतना कामा इतना पर इसका मान माइनस दो कामा सात पर d y by D x बराबर दो गुणे एक्स, दो गुणे एक्स का मान क्या, माइनस दो और ये माइनस चार, तो कितना हुआ ये दो दूना चार माइनस चार माइनस चार माइनस आठ, और ये क्या हुआ एम, ये क्या हुआ, ये एम है, माइनस आठ क्या है, ये एम है, एम मतलब प्रवणता है। अब मैं सूत्र यूज करने वाला हूँ, कौन सा, स्पर्श रेखा के समीकरण का, स्पर्श रेखा का समीकरण, इसका सूत्र स्पर्श रेखा का समीकरण क्या होता है, y माइनस वाई वन बराबर m into x minus x one. तो y माइनस वाई वन, ये देखो ये एक्स वन है और ये वाई वन है, तो वाई वन कितना है सात है, m का वैल्यू कहाँ है, m का वैल्यू कितना माइनस आठ है, x minus x one, x one का मान माइनस दो है तो हो जाएगा प्लस दो, ठीक है। तो y माइनस सात बराबर माइनस आठ एक्स और माइनस आठ दूना सोलह, तो y माइनस सात बराबर, एक काम करते हैं, हाँ एक मिनट, देखो तो y माइनस सात बराबर आठ का गुणा करेंगे माइनस आठ एक्स, माइनस आठ गुणे दो माइनस सोलह, आठ एक्स इधर आएगा प्लस आठ एक्स और प्लस वाई बराबर सात उधर जाएगा प्लस सात माइनस सोलह, आठ एक्स प्लस वाई बराबर सोलह में से सात जाए नौ, माइनस नौ, तो माइनस नौ को भी बाएं पक्ष में ले लीजिए, ठीक है। आठ एक्स प्लस वाई प्लस नौ बराबर जीरो, ये हुआ आपके स्पर्श रेखा का समीकरण का सूत्र है, ठीक है। एक बात और है, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात। जैसे जैसे जब भी स्पर्श रेखा के समीकरण का सूत्र पूछे या सवाल पूछे तो आप यही लिखना, y माइनस वाई वन बराबर m into x minus x one. तो एक्स वन और वाई वन की ज़रूरत मुझे पड़ी थी, इस सूत्र में एक्स वन और वाई वन की आवश्यकता महसूस हुआ ना, इसी नाते मैंने शुरुआत में ही y का मान निकाल लिया, समझे? नहीं तो बाद में मुझे निकालना पड़ता, हमने शुरू में निकाल दिया। और कोई टीचर आपको अगर पढ़ाया तो बाद में वैल्यू निकाला, हम पहले निकाल दिए, तो आप ये मत जज करना कि वो गलत था कि मैं गलत हूँ, दोनों लोग सही हैं, ठीक है। तो चलिए अगला सवाल करते हैं। और ये सवाल जो मैं आपको अब बताने जा रहा हूँ ना, ये अभिलंब का समीकरण ज्ञात करने वाला है, इसको इम्पोर्टेंट मानो। और ये दीर्घोत्तरी प्रश्न का श्रेणी में आता है, मतलब कि चार नंबर आपको मिलना है। अगर ये या इसके जैसा कोई दूसरा सवाल या स्वयं यही आपके एग्जाम में आया तो चार नंबर आप कंप्लीट पाएंगे, ठीक है। तो कैसे करना है इसको ज़रा जांचिए। इसमें भी उसी तरह है कि वक्र दिया है, उस बिंदु पर स्पर्श रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए जहां x बराबर एक बटा दो है। x का मान दिया है, y का नहीं दिया है, तो y का आपको क्या करना पड़ेगा, निकालना पड़ेगा। तो x का मान पहले इसमें रखिए, x का मान एक बटे दो है ना, यहाँ रखिए, चार गुणे एक बटे दो का स्क्वायर प्लस पाँच वाई स्क्वायर बराबर दो। एक बटे दो का स्क्वायर करेंगे एक बटे चार होगा ऐसे, ठीक है ना। चार चार कट गया, वन बचेगा, वन को उधर ले जाएंगे, दो में से वन घट जाएगा वन, वाई स्क्वायर बराबर वन बाई फाइव। वाई का वैल्यू निकालेंगे तो एक बटे करड़ी में पाँच, और एक्स का मान कितना आया था एक बटे दो, यानी एक्स बराबर एक बटे दो, वाई बराबर एक बटे कड़ी में पाँच। तो बिंदु क्या हो जाएगा, बिंदु हो जाएगा एक्स का मान एक बटे दो, वाई का मान एक बटे कड़ी में पाँच। ठीक है, अभी इतने दूरी में सिर्फ आपको बिंदु पता चला है। अब मेरा जो इधर वाला जगह है ना, मैं इधर अब क्या करूँगा, अब सवाल करूँगा। अभी तक तो बिंदु निकला है, यही वाला लिख लीजिए, फिर यही वाली लाइन यहाँ पे लिखिए, चार एक्स स्क्वायर प्लस पाँच वाई स्क्वायर बराबर दो। दोनों पक्षों का अवकलन करिए, चार दूना आठ एक्स, पाँच दूना दस Y, D Y by D X बराबर दो का अवकलन जीरो हो जाएगा। अब आगे देखिए ध्यान से कैसे होगा ये, आठ एक्स को राइट साइड में ले जाइए तो माइनस आठ एक्स हो गया, D Y by D X बराबर हो जाएगा माइनस आठ एक्स बटे के नीचे दस वाई, आठ और दस दोनों कट जाएगा तो D Y by D X बराबर आठ दस काटेंगे तो माइनस चार एक्स बटे पाँच वाई। अब क्या होगा, इस बिंदु का यूज करके हम इसका वैल्यू निकालेंगे। तो एक बटे दो और एक बटे पाँच पर लिखेंगे एक बटे दो कामा एक बटे कड़ी में पाँच पर D Y by D X बराबर माइनस चार गुणे एक्स का मान एक बटे दो, वाई का मान वाई का मान एक बटे कड़ी में पाँच। ठीक है, दो से चार काटिए तो कितना हो जाएगा माइनस दो, और कड़ी में पाँच से पाँच कटेगा तो कड़ी में पाँच आएगा। ऐसे नहीं समझे क्या, देखो पाँच को हम दो बार कड़ी में पाँच लिख सकते हैं, तो नीचे वाले कड़ी में पाँच से एक कड़ी में पाँच कट जाएगा, तो जो बचेगा उसको मैंने यहाँ लिखा, दो से चार काटा, दो आया तो मैंने यहाँ लिखा, तो माइनस दो बटे कड़ी में पाँच आया। ठीक है, और ये क्या है, ये यम है, यम, एम का वैल्यू है।
ठीक है, ये क्या था, ये m था। अब मैं मिटाऊंगा, इसके आगे आपको बताऊंगा <clears throat> अभिलंब के समीकरण का सूत्र, तो ध्यान से देखना। अभिलंब के समीकरण का सूत्र क्या है, <clears throat> लिखेंगे यहाँ पर अभिलंब के समीकरण का, अभिलंब के समीकरण का सूत्र y माइनस वाई वन बराबर माइनस एक बटे m x minus x one है। तो अभिलंब के समीकरण का सूत्र यही है चला, ठीक है ना, इसको तुम याद कर लेना। ये देखो तुम्हारा एक्स वन है, ये वाई वन है, ठीक है। एक्स वन की जगह पे ये रहेगा, वाई वन की जगह पे ये रहेगा। तो y माइनस वाई वन की जगह पर क्या रहेगा, एक बटे कड़ी में पाँच माइनस एक बटे एम, एम की जगह पर देखो यहाँ पे क्या है, माइनस दो बटे कड़ी में पाँच, फिर x minus x one, x one का मान एक बटे दो। अब ये दोनों माइनस हो जाएगा प्लस, कड़ी में पाँच ऊपर चला जाएगा। इस दो का इधर गुणा इधर गुणा कर दो, दो वाई माइनस दो बटे कड़ी में पाँच, कड़ी में पाँच के यहाँ करो, कड़ी में पाँच यक्स माइनस कड़ी में पाँच बटे दो। अब एक काम करिए, दो वाई को इधर लाइए, अब माइनस इसको इधर लाइए, माइनस कड़ी में पाँच बटे दो इधर आएगा, प्लस कड़ी में पाँच बटे दो होगा, और यहाँ पहले से है ये कड़ी में पाँच यक्स, दो वाई को इधर लाएंगे माइनस दो वाई, इन दोनों का आपस में गुणा करेंगे लघुत्तम हो जाएगा, इसका इसमें गुणा करेंगे पाँच, इसका इसमें करेंगे तो चार, बराबर कड़ी में पाँच यक्स माइनस दो वाई। पाँच में से चार घटेगा एक आएगा, ठीक है, समझ गए। पाँच में चार एक बटे दो कड़ी में पाँच, बराबर कड़ी पाँच एक्स माइनस दो वाई, ठीक है। आप तिरछी तिरछा गुणा कर लो, काम हो जाएगा। इसका इसमें गुणा तो वन बराबर दो कड़ी पाँच का कड़ी पाँच में होगा तो दो पाँच दूनी दस, दस एक्स, दो दूनी चार कड़ी पाँच वाई। यही आंसर है, बस इसको घुमा देना है, दाहिना पक्ष बाएं में, बाएं पक्ष दाएं में लिखना है। मैं मिटाता हूँ, बताता हूँ आपको। थोड़ी सेहत ठीक नहीं है, इस नाते उतना एनर्जेटिक होके नहीं पढ़ा रहा हूँ, फिर भी आपकी परीक्षा है, आपको क्लासें चाहिए, इस नाते दे दे रहा हूँ। जितना हिम्मत है उतना हम काम कर रहे हैं, ठीक है। आराम से देखो, डाटा का घाटा नहीं लगेगा, एक्स्ट्रा डाटा वाटा ले लेना तुम लोग। हम्म। देखो इन दोनों को बाएं पक्ष में दस एक्स माइनस चार कड़ी पाँच वाई बराबर एक, ये हुआ आंसर। एक बार मैं आंसर मिला लेता हूँ। हम्म, दस एक्स माइनस चार कड़ी पाँच वाई बराबर एक, एकदम सही है, ठीक है। तो यार वीडियो लाइक करना, आगे भी बता रहा हूँ, ध्यान से देखो। ये जो मेरे पीछे सवाल मैंने लिखा है, ये एक नंबर में चाहे दो नंबर में एग्जाम में आ सकता है, लेकिन इसको अगर आप करना जानोगे नहीं तो आप ही का एक नंबर घाटा है। इस वजह से इसको देखो और मेरा तरीका देखो, तुम्हें समझ में आएगा, ऐसा मैं भरोसा रखता हूँ। और तुम कमेंट करके बताते ही हो सब लोग। तो जितने भी लोग एग्री हैं मेरी बात से, समझ में आता है तो एग्री जरूर लिखेंगे कमेंट सेक्शन में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। <coughs> वक्र इतना पर वह बिंदु ज्ञात कीजिए जहां पर ढाल आठ है। इसमें ये दो नई चीज मैंने आपको बताने का मौका पाया है। बिंदु ज्ञात करना है और ढाल आठ दिया है। तो बिंदु तो हम लोग पिछले सवाल में ज्ञात किए हैं ना, इसके पहले जो हम किए हैं, तो उसमें x का मान दिया रहता था, हम उसको रखते थे तो y का मान आ जाता था, ऐसा ही था। लेकिन यहाँ पर कोई मान और नहीं दिया है, सीधे वक्र का समीकरण दिया है, बिंदु पूछा है, ढाल दिया है। तो ढाल का मतलब आप क्या समझोगे? समझना कि प्रवणता दिया है। ढाल का मतलब दिमाग में रखो, ढाल का मतलब प्रवणता, ढाल का मतलब प्रवणता। और अगर प्रवणता नहीं समझ में आता है तो प्रवणता का मतलब समझना कि d y by d x का मान, d y by d x का मान वही होता है प्रवणता। मतलब कि क्या मैंने कहा, ढाल को आप प्रवणता समझिएगा, ठीक है। फिर अगर आपको ये नहीं समझ में आता तो प्रवणता को आप d y by d x समझिएगा, समझ गए ना। तो क्या चीज है, ढाल आठ है, देखो आठ क्या है, ढाल है, ढाल क्या है, प्रवणता है, प्रवणता क्या है, d y by d x है, समझ गए ना। और d y by d x का दूसरा नाम क्या है, एम है। मतलब एम ये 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 सब एक ही बात है। पूरे यूट्यूब पर कोई टीचर ऐसा नहीं जो आपको ये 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 सब में आपस में संबंध बताए कि ये सब पांचों एक ही बात है। कह दिया कि ढाल आठ है, यानी आठ क्या चीज़ है, वो ढाल है। और ढाल नहीं समझ में आता वो क्या है, तो वो प्रवणता है। प्रवणता नहीं है तो अच्छा d y by d x है, और d y by d x का मान एम है, और d y by d x तो आपको आता ही होगा। अभी अवकलन करेंगे मिल जाएगा, ठीक है। तो इसका अवकलन करिए, पहले एक बार लिख लो, लिख लिया, अवकलन करेंगे ज्यों त्यों d y by d x मिल गया। इसका होगा टू एक्स और इसका होगा आठ, ये तो जीरो हो जाएगा। ये मिल गया, ये मिल गया, इसका मतलब ये, इसका मतलब ये, इसका मतलब ये आठ, तो आठ रखिए यहाँ पर, बराबर टू एक्स प्लस आठ, दोनों ओर से आठ आठ कट जाएगा तो जीरो बराबर टू एक्स, तो टू आ जाएगा जीरो के नीचे, तो एक्स का मान आ गया जीरो। और जब एक्स का मान आ गया तो हम उसको पिछले सवाल में अभी हमने क्या किया है, बिंदु ज्ञात किया पहले, एक्स का मान जब मालूम रहता था तो उसको रखते थे तो वाई का मान आता था। पिछले दो सवाल में इसी वीडियो में मैंने बताया ना शुरू शुरू में, तो अब वही काम करना, एक्स का मान जीरो यहाँ रख दो, इसमें x बराबर जीरो रखने पर, ठीक है, तो y बराबर ये हो जाएगा जीरो, ये भी हो जाएगा जीरो, बचेगा वन, तो y का वैल्यू क्या आ गया वन। तो बिंदु क्या हो जाएगा फाइनली, अतः बिंदु कितना कामा कितना, x कामा y होता है यानी जीरो कामा वन, क्या होगा जीरो कामा वन, ये हो गया आपका आंसर जीरो कामा वन, ये क्या होगा आपका आंसर, ठीक है। तो बहुत अच्छा लगा मुझे आज का ये वीडियो। और आपको मैं एक सवाल और बताता हूँ, भागिएगा मत, देखिए ध्यान से देखिए, ये सवाल भी मज़ेदार है और ये चार नंबर का सवाल और पाँच नंबर का सवाल, ये दोनों लेवल का है। एग्जाम में चार में भी आता है, पाँच में भी आता है। तो अपना अपना आपको क्या करना चाहिए, मेहनत करना चाहिए, ताकि आप ये चार में पाए तो चार में कर दें, पाँच में पाए तो पाँच में कर दें, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। लेकिन अगर आप अपने आप को जानना चाहते हो कि आपकी तैयारी किस लेवल की हो चुकी है, तो वीडियो रोक दो, खुद से सॉल्व करो, फिर उसके बाद एक एक लाइन मिलाना मेरे वाले सोल्यूशन से, ठीक है। तो ये रहा चेक करने का तरीका, अपने आप को जानने का, आजमाने का, कितने लायक हो, कितने नंबर पाने लायक हो, ये कैसे जानोगे, ऐसे ही पता चल जाएगा, ठीक है। और अगर आपको नहीं आता है तो फ़ोन नंबर मैं तो दिया ही हूँ, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, हर वीडियो की शुरुआत में मिल जाता है। फ़ोन करके यार कोर्स ज्वाइन कर लो, पढ़ाई करो, अच्छे ढंग से पास हो जाओ, बस यही सब है। खैर कोई बात नहीं, देखते हैं सवाल कैसे होगा ये। यहाँ से लेके यहाँ तक ध्यान से देखिए और यहाँ से देख करके यहाँ तक यहाँ पे लिख दीजिए एक लाइन, एक लाइन आपका वैसे ही हो जाएगा। हो गया। अब दोनों पक्षों का अवकलन करिए तुरंत। टेन का होता है सेक, सेक स्क्वायर एक्स, और सेक का क्या होगा, sec x into tan x. मिटा दें फिर से लिख दें, टेन का हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स, सेक का हो जाएगा sec x into tan x. यहाँ तक तो आप समझ गए, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अब इसके आगे थोड़ा सा समझना है। यहाँ पर क्या दिया है, d two y upon d x square, मतलब ये कि दो बार अवकलन करने पर ये उत्तर आएगा। एक बार तो अवकलन हो गया मेरा, नहीं आया तो एक बार और करेंगे तब आएगा। तो पहले काम, अभी अवकलन मत करो, इन दोनों में सेक एक्स कॉमन ले लो, तो यहाँ बचेगा sec x plus tan x. ठीक है, समझ में आ गई बात। अब sec x plus tan x की जगह पर <clears throat> हम दूसरा फलन मान लेंगे और ये हमारा पहला फलन रहेगा। दो फलन के गुणनफल का अवकलन होगा। तो जब दोबारा अवकलन करेंगे तो यहाँ लिख देंगे d two y upon d x square, ये प्रथम फलन ऐसे ही रहेगा, दूसरे का अवकलन होगा यानी d d x of second वाला फंक्शन, ठीक है, प्लस इस बार दूसरा फलन ऐसे ही रहेगा sec x plus tan x, ठीक है, into d d x of प्रथम फलन यानी सेक का अवकलन, ठीक है। तो अब ध्यान से देखिए, प्रथम फलन द्वितीय का अवकलन प्लस द्वितीय फलन प्रथम का अवकलन हो गया सूत्र। अब सिर्फ सॉल्व करना है, ये जैसे है वैसे ही रहेगा। इसका अवकलन क्या होता है, sec x into tan x, और ये टेन का क्या होता है, सेक स्क्वायर एक्स। इसमें जो चीज़ जैसे है वैसे लिख दो, sec x plus tan x, और इस सेक का क्या हो जाएगा, sec x into tan x. अब एक काम करते हैं, इसमें से सेक एक्स कॉमन लेकर के बाहर निकालेंगे। यहाँ इसमें से जब हम सेक एक्स कॉमन लेंगे, यहाँ भी सेक है यहाँ भी सेक है, तो ये क्या बन जाएगा, सेक स्क्वायर। तो यहाँ बचा आपका, पहले लिख दो सेक, तब बाद में लिखो टेन।
उसके बाद यहाँ पर कुछ मत करिए, जैसे है वैसे रहने दो, sec x plus tan x और sec x into tan x. मैंने ऐसा क्यों किया भाई? मैंने इस नाते किया कि ये जो बड़े कोष्टक के अंदर है ना, यहाँ से और यहाँ से कॉमन होगा, तो अगली लाइन में बड़ा कोष्टक के अंदर वाला चीज़ हम क्या करने वाले हैं, कॉमन लेने वाले हैं, ठीक है। तो ऊपर वाला मिटाते हैं, वीडियो पीछे भगा के देख लियो, स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है ना। चलिए ध्यान दीजिए, ये ब्रैकेट कॉमन जब लेंगे तो d two y upon d x square बराबर sec x plus tan x, अगला ब्रैकेट में sec square x plus sec x into tan x, sec square x plus sec x into tan x, ठीक है। तो फिर क्या हुआ, d two y upon d x square बराबर, इसमें से फिर से कॉमन ले लो, तो एकदम बाहर लिख दो ऐसा सेक एक्स, तो ये वाला क्या आपका sec x plus tan x, तो इसमें क्या बचेगा फिर, फिर वही बचेगा sec x plus tan x. अब आप देखिए ध्यान से, ये वाला कोष्टक ये वाला कोष्टक दोनों आपस में क्या है, एक ही है, तो दोनों का आपस में गुणा होगा तो दोनों पर क्या लग जाएगा, होल स्क्वायर लग जाएगा। तो d two y upon d x square बराबर sec x into sec x plus tan x का होल स्क्वायर। यहाँ तक तो क्लियर हो गया भाई, त्रिकोणमिति बहुत मस्त चल रही है। मिटाते हैं, आइए ध्यान से देखिएगा, काफ़ी मज़ा आ रहा मुझे बताते हुए। देखिए अब मुझे उस दिशा की तरफ जाना है जिधर मेरा आंसर आने वाला है। तो एक काम करते हैं, सेक एक्स ऐसे रहने दो, सेक को एक बटे कास करो, इसको साइन बटे कास करो, होल स्क्वायर, ठीक है। तो लघुत्तम कास कास हो जाएगा ऊपर हो जाएगा वन प्लस साइन बटे नीचे कास, इसका होल स्क्वायर। और जो हम लोग को सिद्ध करके लाना था वो क्या था, उसको बगल में पहले लिख देते हैं, ये था, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। हम लोग को वो लाना है, तो आएगा कैसे आएगा, ये स्क्वायर ऊपर भी लगा दो नीचे भी लगा दो, ठीक है, देखते रहो मैं ला दूंगा, ठीक है, तुम्हें भी आ जाएगा। Sec x one plus sine x ऊपर है, दो बार लिख दो वन प्लस साइन एक्स ऊपर, ये नीचे स्क्वायर जब कास पे लगाओगे तो कास स्क्वायर होगा, कास स्क्वायर को लिख दो one minus sine square x, ठीक है, दिख रहा है ना। ये जो स्क्वायर है जब कास पे लगेगा तो कास स्क्वायर, कास स्क्वायर को लिखते हैं वन माइनस साइन स्क्वायर, ठीक है। फिर ऊपर मिटाते हैं, अब की बार आ जाएगा, ज़्यादा नहीं मिटाना पड़ेगा। जो मैं मिटा रहा हूँ वो गलत नहीं है भाई, कुछ लोग ऐसे ना समझ लेना कि जो हम मिटा रहे हैं वो गलत था। अरे अब इसके आगे मेरे पास जगह नहीं था, फिर हम ऊपर से लिख रहे हैं, आप लिखते रहना, सारी लाइन सही है। अब देखो नीचे वन माइनस साइन स्क्वायर को ऐसे भी कर सकते हैं ना, एक कोष्टक में वन प्लस साइन, दूसरे में वन माइनस साइन, तो d two y upon d x square बराबर वन प्लस साइन ऊपर दो बार है और नीचे one plus sine x into one minus sine x. और ये जो सेक है इसको लिख देंगे एक बटे कास, एक बटे इंटू में कास, तो one plus sine one plus sine cut गया, ये दोनों बचा है। D two y upon d x square बराबर, ओए होए मेरा चाक गिर गया, बचा जो उसको लिखते हैं वन प्लस साइन और नीचे कास ब्रैकेट में वन माइनस साइन। ठीक है, हमें तो ये लाना था, तो एक काम करते हैं, ऊपर नीचे वन माइनस साइन से गुणा करते हैं, परिमेयकरण हो जाएगा ऐसे। तो क्या होगा, ध्यान देना बेटा, बहुत मज़ा आ रहा है मुझे बताते हुए। A plus B into A minus B A square minus B square, one minus sine square हो गया, और नीचे कास एक्स ऐसे रहने दो, और नीचे वन माइनस साइन गुणे one minus sine, one minus sine का होल स्क्वायर हो जाएगा, ऊपर वाला कास स्क्वायर बन जाएगा ना। मिटाते हैं, यह आंसर आ चुका है, समझदार बच्चे जान गए होंगे कि आगे क्या होने जा रहा है। D two y upon d x square बराबर ऊपर वाला बन जाएगा कास स्क्वायर एक्स, और नीचे भी आपका कास एक्स ब्रैकेट में वन माइनस साइन एक्स का होल स्क्वायर। कास से कास कट जाएगा, कटेगा ना, ऊपर वाले कास से नीचे वाला कास कटेगा तो ऊपर एक गो कास बचेगा और नीचे वन माइनस साइन एक्स का होल स्क्वायर। यही तो लाना था भाई, देखो आ गया ना। तो काफ़ी मज़ा आया, त्रिकोणमिति मुझे लेके चली गई बड़े आगे, आया मज़ा। तो ऐसे ही मज़ेदार सवाल देखने के लिए M SOLUTION पर चिपके रहिए। शेयर, सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट ये आपकी जिम्मेदारी है। दोस्त ढूंढिए, ऐसा दोस्त जो लगे कि वो मैथ में तो एकदम कंडम है, फेल होने के कगार पर है। अगर आप ऐसे दोस्त को ढूंढ करके मेरी वीडियो दिखाते हैं, चैनल सब्सक्राइब कराते हैं, तो आप उसके लिए बड़ा ही एहसान करेंगे और मेरे लिए भी एहसान करेंगे। तो आप दो दो लोगों का एहसान करिए, दोनों लोग आपका एहसान नहीं चुका पाएंगे। ठीक है, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.